जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 पर सुप्रीम कोर्ट में आज फैसला सुनाया जाएगा। पाँच जजों की संविधान पीठ मामले पर अपना निर्णय देगी। इससे पहले संविधान पीठ ने 16 दिनों तक मामले की सुनवाई करने के बाद 5 सितंबर को फैसला सुरक्षित रख लिया था।
370 के तहत जम्मू कश्मीर के संबंध में विशेष प्रावधानों को निरस्त करने के फैसले के केंद्र के 2019 के फैसले के खिलाफ दायर याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजों की संविधान पीठ आज अपना अहम फैसला सुनाएगी। प्रधान न्यायाधीश जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने 16 दिनों तक विस्तार से इस मामले पर सुनवाई के बाद इस साल 5 सितंबर को अपना फैसला सुरक्षित रखा था। याचिकाकर्ताओं ने 5 अगस्त के राष्ट्रपति के आदेश और बाद में संसद से पारित जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 को गैर संवैधानिक बताते हुए सुप्रीम कोर्ट में याचिकाएँ दायर की थी। वहीं केंद्र का कहना था कि अनुच्छेद 370 एक अस्थायी व्यवस्था थी और राष्ट्रपति ने अनुच्छेद 370 में दिए गए प्रावधानों का प्रयोग करते हुए संविधान आदेश जारी किए थे और ये फैसला पूरी तरह संवैधानिक प्रावधानों के दायरे में था।